अगर इस चीज को केवल एक बार पे लें तो जिन्दगी भर के लिए लीवर हो जाएगी पूरी तरह से साफ नहीं होगी कोई भीमारी आप सदा जवान बने रहेंगे नमस्कार दोस्तों स्वागत है रोगा नुसार में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ है रहने वाली इच्छा पूरी तरह से संभव नहीं हो पाती एक बार हमारे सरी में किसी बिमारी ने प्रवेस कर लिया तो समझ लें कि फिर धीरे धीरे हमारा सरीर बिमारीयों का घर बनता चला जाता है जिसके उपचार में कई महेंगे और कठिन इलाज भी कराने पड़ते हैं और इनसे निपट पाना भी काफी मुस्किल हो जाता है जिगर के बिना हमारा सरीर कई कारियों को नहीं कर पाता दोस्तों लिवर खराब होने या लिवर में गंदगी होने पर कई कारेश हमता पर असर पता है ऐसे में लिवर को डिटॉक्स करने के लिए आप घर पे ही कुछ उपयोग कर सकते हैं बहुत ही आसान बहुत ही सस्ता लेकिन इसे कम लोग ही जानते हैं इसलिए आज हम आपको जरूर बताएंगे दोस्तों इसके लिए आपको वीडियो पूरी देखनी होगी क्योंकि हम नहीं चाहते कि आपसे कोई भी खास जानकर छुटे तो वीडियो को अंतर तक जरूर देखें दोस्तों हमारे वीडियो को लाइकन ना भोलें इससे हमारा मोटिवेशन अप होता है साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाने के साथ ही आल नोटिफिकेशन को जरूर आन कर लें ताकि जब भी मैं नए वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको आपके मुबाइल पर मिल जाए इसके लिए आल नोटिफिकेशन को जरूर सेलेक्ट करें नमबर एक दोस्तों ग्रिन टी पीने से सरीर में जमा फैट और विशाक्त पदार्थ बाहन निकाल जाते हैं ग्रिन टी हानिकारक प्रभावों से लिवर की रच्छा करने का काम करती है जो लोग नियमी तुरूप से ग्रिन टी पीते हैं उनका लिवर जादा स्वस्त रहता है इसे अच्छे से मिलाएं और सुबह इसे पी लें रोजाना 10 से 12 गिला गर्म पानी का सेवन करें नमबर तीन दोस्तों लिवर को साफ करने के लिए हल्दी को भी काफी फायदे मन माना जाता है हल्दी में लिवर को डिटॉक्सिफाई करने के गुड होते हैं नमबर चार ग्रीन टी प्लांट बेस्ट अंटी ऑचिडिनट से भरी होती है जो लिवर की चेर्वी को खत्म करने और लिवर के कारे को बढ़ाव देने मत करती है फैटी लिवर की समस्या के बीमारी और खत्रे को कम करने के लिए हर दिन 2-3 कप ग्रिन टी का सेवन जरूर करना चाहिए नमबर 5 पपीता दोश्टों लिवर के लिए पपीता बेहद लापकारी होता है आप इसका जूस भी बना कर पी सकते हैं लिवर को मजबूत बनाने के लिए भी पपीता काफी कारगर साबित हो सकता है पपीता लिवर को डिटॉक्सिफाई करने में बहुती सक्री रूप से कारे करता है आप हपते में पपीता का सेवन कम से कम दो बार जरूर करें